Hello everyone, this is Shudipta. Welcome back to our channel BN Tutorial. This is our second class of alphabet test और आज हम टाइप फाइव से स्टार्ट करेंगे। प्रीवियस क्लास में फोर टाइप को हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया और आज की क्लास में हम ट्रिक भी देखेंगे क्योंकि देखिए कुछ लेंदी क्वेश्चंस होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होते हैं। वैसे में हम बेसिक अपना यूज़ नहीं कर सकते, वहाँ पे ट्रिक्स काम आते हैं। तो इसलिए चलते हैं क्वेश्चंस की ओर और देखते हैं किस किस टाइप के आज की क्लास में क्वेश्चन हम करेंगे। टाइप फाइव है हमारे पास रूल डिटेक्शन। देखिए रूल डिटेक्शन में क्या होता है, क्वेश्चन में कोई भी रूल्स गिवन होते हैं। क्वेश्चन में कोई भी एक रूल आपको गिवन होगा, उस रूल को इस ऑप्शन में से कौन सेटिस्फाई कर रहा होगा, जो भी सेटिस्फाई करेगा वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। जैसे क्वेश्चन पे चलते देखते हैं, number of letters skipped in between. Skipped मतलब गैप, स्किप कर दिया जा रहा है, मतलब यहाँ पे क्या हो जा रहा है, गैप नंबर लेटर्स के बीच में। ठीक है, number of letters skipped in between adjacent letter in the series is increased by one. देखिए दो लेटर्स के बीच में स्किप किया जा रहा है लेटर और वो हर बार हर बार दोनों लेटर्स के बीच में वो जो गैप है वो बढ़ता जा रहा है। कैसा बढ़ता जा रहा है, increase by one, increased by one हो रहा है। जैसे अगर पहले ए और सी के बीच में बी को छोड़ा जा रहा है, फिर सी के दो छोड़ने के बाद और एक लेटर लिया जाएगा, फिर तीन छोड़ने के बाद और एक लेटर लिया जाएगा, ऐसे उनका जो गैप है वो इंक्रीज होता जा रहा है बाय वन। तो अब हम ऑप्शन पे चलते देखिए यहाँ पे ए और सी के बीच में हमारा गैप कितना है, ए बी, उसके बाद आता है सी, तो यहाँ पे गैप हमारे पास वन है। ठीक है, सी और ई के बीच हमारे कितना गैप है, यहाँ पे भी वन है। तो देखिए ये वाला ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में बोला गया है कि वो जो गैप है वो हमेशा एक बढ़ जाना चाहिए, पर यहाँ पे तो गैप बढ़ा नहीं है, सेम ही रहा है। ठीक है, नेक्स्ट वाले पे चलते हैं। ई और जे के बीच में गैप कितना है, फोर, फोर लेटर्स का गैप है। तो यहाँ पे ऑलरेडी फोर आ चुका है, तो हमको क्वेश्चन में बोला गया कि एक एक इंक्रीज होगा, मतलब पहले वन होना चाहिए गैप, फिर टू होना चाहिए, फिर थ्री। यहाँ पे तीसरे पे आ जाते हैं, ए और सी के बीच में बी आता है, तो यहाँ पे वन का गैप हो गया। सी और एफ के बीच में, सी और एफ के बीच में डी और ई आता है, तो यहाँ पे टू हुआ गैप। एफ और जे के बीच में कितने लेटर्स आते हैं, एफ और जे के बीच में जी एच आई, तो यहाँ पे हमारा गैप कितना हो गया, थ्री। जे और ओ के बीच में कितने गैप आते हैं, जे और ओ के बीच में के एल एम एन फोर। तो यहाँ पे देखिए ये वाला ऑप्शन हमारा हो गया करेक्ट, क्योंकि इस, इसमें हर बार जो हमारा गैप है वो वन इंक्रीज होता गया है। ठीक है, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। बहुत ईजी है, आप ध्यान से सुनेंगे समझेंगे, कुछ भी हार्ड नहीं लगेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, number of letters skipped in between adjacent letters in series is odd. देखिए ऊपर वाले में क्या था कि हमारा जो गैप था वो हर बार वन इंक्रीज होना चाहिए, पर यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, जो हमारा गैप है वो ऑड नंबर होना चाहिए। बस इतना सा करना है कि हमारा जो गैप है वो क्या आना चाहिए, ऑड नंबर आना चाहिए। तो हम चलते हैं ऑप्शन की ओर। देखिए ए और सी के बीच में हमारा गैप कितना रहेगा, वन। फिर सी और ई के बीच में, सी और ई के बीच में डी रहता है वो भी वन। ई और जी के बीच में एफ रहता है तो यहाँ पे भी वन। और जी और के के बीच में, जी और के के बीच में एच आई जे, तो यहाँ पे हो गया आपका गैप थ्री। तो देखिए ये, ये चारों जो हमारे नंबर है ये सारे हमारे पास क्या है, ऑड। और क्वेश्चन में यही बोला गया था कि आपको ऐसा वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट करना है, ऐसा वाला ऑप्शन चूज करना है जिसमें आपका डिफरेंस, जिसमें आपका गैप ऑड नंबर रहे। तो ये इसलिए यहाँ पे हमारा जो ए वाला ऑप्शन है ये हो जाएगा करेक्ट। तो ये रहा हमारा फिफ्थ टाइप रूल डिटेक्शन। तो अब हम चलते हैं सिक्स टाइप पे। टाइप सिक्स हमारा है अल्फ़ाबेटिकल सीक्वेंस बेस्ड प्रॉब्लम। इसमें अल्फ़ाबेट का सीक्वेंस देखा जाएगा। तो क्वेश्चन में जाने से पहले हम कुछ सीक्वेंसेस को देख लेंगे जिस, जो कि हमारे क्वेश्चन में हेल्प करेंगे, क्योंकि आपके क्वेश्चन में सबसे पहला जो हमारा लाइन लिखा होगा वो सीक्वेंस के बेस पे ही लिखा होगा। तो हमारा सीक्वेंस क्या क्या हो जाएगा, देखिए अल्फ़ाबेट में पहले तो फॉरवर्ड वाला हो जाएगा A to Z, A to Z जाते हैं हम, ये एक सीक्वेंस हो जाएगा। फिर सेकंड क्या हो सकता है, रिवर्स भी आ सकते हैं हम, जेड से ए की ओर आ सकते हैं। फिर यहाँ पे इसको डिवाइड कर सकते हैं, कैसे डिवाइड कर सकते हैं, फर्स्ट हाफ, फर्स्ट हाफ में आपका क्या आ जाएगा, ए से एम, एंड सेकेंड हाफ में आपका क्या आ जाएगा, एन से जेड। तो ये हमारे दो सीक्वेंस हो गए। तीसरा सीक्वेंस क्या बन सकता है, पहले हम ए से एम तक जा सकते हैं, फिर एन से जेड तक। और क्या हो सकता है, हम इसका, इसका भी रिवर्स कर सकते हैं, हम एम से ए, ए तक जा सकते हैं, एम से ए, ए तक जा सकते हैं और इसको एज इट इज रख सकते हैं। फिर तीसरे में हम क्या कर सकते हैं, ये भी रिवर्स कर सकते हैं और इसको भी, इसको भी रिवर्स कर सकते हैं, सेकेंड हाफ को भी, वो बन जाएगा जेड से एन। तो देखिए आपके पास इतने सीक्वेंसेस हैं और ये वाला जो एंड हो जाता है हमारा, ये लेफ्ट एंड होता है और यहाँ से हमारा ये राइट एंड होता है। मतलब कि अगर बोलेगा क्वेश्चन में कि राइट एंड से, तो आप यहाँ से काउंटिंग स्टार्ट करेंगे इस साइड से, ठीक है। अगर बोलेगा लेफ्ट एंड से तो आपको इस साइड से काउंटिंग स्टार्ट करनी है अपनी। तो इसमें ट्रिक दे, देख लेते हैं, ट्रिक क्या है इसमें। देखिए अगर क्वेश्चन में बोलेगा, ट्रिक है हमारे पास इसमें, अगर क्वेश्चन में बोलेगा कि लेफ्ट से राइट जा रहे हैं हम या फिर राइट से लेफ्ट जा रहे हैं, तो इन दोनों ही केस में हमको ऐड कर देना है।
ठीक है, दोनों की वैल्यू को ऐड कर देना है। और अगर हमको क्वेश्चन में बोलेगा कि लेफ्ट से लेफ्ट की ओर जा रहे हैं और राइट से राइट की ही ओर जा रहे हैं, तो उस केस में आपको माइनस कर देना है। ये आपने समझ लिया होगा, ये आपको और अच्छी तरीके से तब समझ आएगा जब हम क्वेश्चन पे चलेंगे। तो आप हम चलते हैं क्वेश्चन पे अपने। ये फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, if English alphabet are arranged in alphabetical order. यहाँ पे हमको सीक्वेंस क्या गिवन है, Alphabetical ऑर्डर, जो कि सिंपली होता है हमारा ए टू जेड। तो यहाँ पे हमारा सीक्वेंस ए टू जेड के फॉर्म में है। ये हमारा लेफ्ट एंड हो जाता है, ये होता है राइट एंड। ये हमको सीक्वेंस गिवन है। If alphabetical, if English alphabet are arranged in alphabetical order, which letter will be six to right, six to right of eighteenth letter from left, of eighteenth letter from left. तो देखिए यहाँ पे राइट और लेफ्ट की बात हुई है, तो हमको सिंपली इनको क्या कर देना है, ऐड करना है। तो एटीन प्लस सिक्स हमारे पास कितना बन जाएगा, ट्वेंटी फोर। अब ये ट्वेंटी फोर हमको राइट से गिनना है या लेफ्ट से गिनना है, ये हमारे पास प्रॉब्लम आ जाती है। तो ये हमेशा आपको क्वेश्चन के लास्ट में देखना है। क्वेश्चन के लास्ट में जो भी दिया होगा, राइट दिया होगा तो राइट, लेफ्ट दिया होगा तो लेफ्ट। तो इसमें क्वेश्चन के लास्ट में क्या दिया है, फ्रॉम लेफ्ट एंड। तो यहाँ हमको ट्वेंटी फोर अगर काउंट करना है तो कहाँ से काउंट, काउंट करना है, फ्रॉम लेफ्ट एंड से काउंट करना है आपको। ठीक है, लेफ्ट एंड से ये हमका, ये हमारा सीक्वेंस गिवन है, ये हमारा सीक्वेंस गिवन है और आपका लेफ्ट एंड कहाँ है, ये है, और ये है राइट एंड। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, राइट और लेफ्ट गिवन है, राइट और लेफ्ट गिवन होंगे तो हम उनको ऐड कर दें कि हमने ऐड कर दिया। और हम काउंटिंग कहाँ से करेंगे, राइट से करेंगे या लेफ्ट से करेंगे, वो क्वेश्चन के लास्ट वाले लाइन पे डिपेंड करेगा। तो यहाँ पे लिखा है फ्रॉम लेफ्ट एंड, तो twenty four from left end, तो twenty four from left end क्या हो जाएगा हमारे पास, एक्स। ट्वेंटी फोर पे कौन होता है, देखिए लेफ्ट से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से ट्वेंटी फोर पे पोजीशन पे कौन होता है, यहाँ पे एक्स होता है ट्वेंटी फोर पोजीशन पे, तो हमारा ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अब हम चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। देखिए सेकंड क्वेश्चन हमारे पास है, in English alphabet, if English alphabet are arranged in reverse order. Reverse order मतलब आप पहले वहां पे Alphabetical ऑर्डर में था, ए टू जेड के फॉर्मेट में था, अब रिवर्स ऑर्डर में है। रिवर्स मतलब जेड से ए के फॉर्म में जाएगा ये, तो ये हमारा हो जाएगा राइट एंड, ये हमारा हो जाएगा लेफ्ट एंड। यहाँ पे क्या बोला गया आगे, which letter will be the fourth to right, fourth पे right of twenty first letter from right, of twenty, twenty first letter from right. देखिए अब दोनों यहाँ पे राइट राइट है, तो दोनों अगर राइट राइट होते हैं तो उस केस में हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं। तो बड़े में से छोटे को माइनस कर दिए, ट्वेंटी फोर में से मतलब ट्वेंटी वन में से फोर चला गया तो कितना बचेगा हमारे पास, सेवनटीन।
अब हमको ये डिसाइड करना है कि सेवनटीन हम काउंट कहाँ से करें। तो देखिए वही क्वेश्चन के लास्ट में चले जाइए, letter from right and, right and से सेवनटीन लेटर पे जाना है हमको, राइट एंड से। तो राइट एंड कहाँ है हमारा ये, तो राइट एंड से सेवनटीन लेटर क्या हो जाएगा, ए वन पे होता है तो सेवनटीन पे कौन होता है। देखिए इन क्वेश्चंस को करने के लिए आपको अल्फाबेट रैंक को जानना बहुत जरूरी है, उसको मस्ट है आपको लर्न करना, तो उसको लर्न कर लीजिए। उसको लर्न करोगे ना तो आपको मतलब एग्जाम में इतने इजीली आपके क्वेश्चन बन जाएंगे और आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते रहोगे तो आपके लिए ही वो अच्छा है। तो अगर आपको ये लर्न नहीं होंगे वहाँ पे क्वेश्चन, आप, अ, एग्जाम में जाके पहले अल्फ़ाबेट लिखोगे फिर उसकी रैंकिंग करोगे, वो टाइम वेस्टेज है, ठीक है। तो यहाँ पे सेवनटीन वाला आ गया, वो भी कहाँ से देखना है हमको, राइट हैंड से देखना है। तो राइट हैंड से सेवनटीन, ए से लेके यहाँ पे सेवनटीन नंबर पे कौन होता है हमारा, क्यू होता है। तो हमारा जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ये है हमारा थर्ड क्वेश्चन, इसको आप खुद ट्राई करेंगे, अगर नहीं हुआ आपसे तो प्लीज कमेंट कर दीजिएगा, आपका जो ये सोल्यूशन है वो आपको ग्रुप में प्रोवाइड हो जाएगा। तो अब हम चलते हैं सेवेंथ टाइप पे, जो भी हमारा लास्ट टाइप हो जाएगा इस सेशन का, उसके बाद हमारा ये वीडियो कंप्लीट हो जाएगा। देखिए लास्ट टाइप हमारे पास है type seven, which is word formation. Word formation में क्या होता है, आपको एक बड़ा सा लेटर वर्ड गिवन होता है और उस वर्ड की हेल्प से यहाँ पे कौन सा वर्ड हमारा दोबारा से बन रहा है। जैसे यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्ड गिवन है तो हमको ये पूछेगा क्वेश्चन में which word can not be formed by using the letter of the given word. इसमें इस क्वेश्चन में पूछा है कि ये ऑप्शन में से ऐसा कौन सा वर्ड है जो इनकी हेल्प से नहीं बना है, which word can not be formed, कौन सा ऐसा वर्ड है जो इसकी हेल्प से फॉर्म हमारा नहीं हो सकता, ये पूछा गया है। तो अब हम देखते हैं किससे ये फॉर्म नहीं हो सकता है। देखिए फर्स्ट वाले में आ जाते हैं, यहाँ पे C O N S T R U C T I O N, इतने हमारे पास लेटर्स है। यहाँ पे देखिए I N O T I O N, यहाँ पे आई हमारे पास टू टाइम आ रहा है बट कंस्ट्रक्शन वर्ड में यहाँ पे आई एक ही बार आ रहा है, तो ये तो नहीं बन सकता। C O I N S, C O यहाँ पे आई, फिर एक एन ले लेते हैं एस, ये तो बन जा रहा है। फिर S U C, S U C T I O N, T I O N, तो ये भी बन जा रहा है, ये भी वर्ड। लास्ट में है C A U T I O N, तो देखिए यहाँ पे ए वाला वर्ड इसमें नहीं मिल रहा है तो ये भी हमारा नहीं बनेगा। अब हम क्वेश्चन में किसी एक ऑप्शन को ही टिक कर सकते हैं, तो इन दोनों में से कोई भी वर्ड हमारा इससे कंस्ट्रक्शन वाले लेटर से नहीं बन रहा है, तो हम कौन सा ऑप्शन टिक कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे प्रायोरिटी की बात आ जाती है। अगर आपका कोई, अगर आपका न्यू लेटर आ गया है कोई वर्ड के अंदर जिसकी वजह से क्वेश्चन गलत हुआ है, जैसे यहाँ पे न्यू लेटर क्या आ गया ए, यहाँ पे ए प्रेजेंट नहीं है। अगर दो तरीके से हो सकता है, न्यू लेटर आ जाए तब नहीं बन सकता, या फिर एक्स्ट्रा आ जाए। एक्स्ट्रा आ जाए और रिपीट कर रहा हो वो। देखिए यहाँ पे ए इसके अंदर नहीं है, ये ए न्यू लेटर है, पर यहाँ पे फ़र्स्ट वाले में रॉन्ग क्यों है? क्योंकि आई है वन टाइम है, पर यहाँ पे टू टाइम दे दिया गया है, पर है इसी के अंदर का, ठीक है, टू टाइम दे दिया गया है। तो हमारी प्रायोरिटी हमेशा ये होना चाहिए कि न्यू लेटर वाला हमारा ऑप्शन करेक्ट होता है। तो देखिए यहाँ पे एक्स्ट्रा लेटर है, यहाँ पे न्यू लेटर है, तो हमारा डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इन दोनों में से अगर हम बात करेंगे तो। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आ गया दोबारा से रिवाइंड कीजिए, इसको देखिए। सेकेंड हमारा क्वेश्चन है, देखिए which word can be formed using the letter of given word. मतलब ये हमारे पास इंटेलिजेंस एक वर्ड गिवन है, इसकी लेटर्स को यूज करके हमारा कौन सा वर्ड यहाँ पे बन रहा है हमको ये बताना है। तो देख ले, यहाँ पे देख लेते हैं T I double L, T I double L A G E, A तो है नहीं तो ये वाला वर्ड तो नहीं बन रहा है, ए आ गया ना इसमें। फिर यहाँ पे है जी ई एन, जी है ई एन टी ए, यहाँ पे भी ए आ गया, ये भी नहीं बन रहा है। फिर N I G E L, N I G E L, तो ये वाला वर्ड हमारा बन जा रहा है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। देखिए हमारा अल्फाबेट टेस्ट इतना ही है, सेवन टाइप्स हमने पढ़ना था तो हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, तो आप पढ़ते रहिए और अब हम मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक से।